नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र करनानी krishna plant care में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज का मेरा वीडियो है seeds द्वारा पारिजात के प्लांट्स कैसे तैयार कर सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा और तीनों ही तरीकों के अंदर दोस्तों रिजल्ट भी दिखाऊंगा कि किस प्रकार हमारे को 100% रिजल्ट मिला है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि seeds कब हम कलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों April may के अंदर इसके seeds बिल्कुल अच्छे से पक जाते हैं पेड़ के ऊपर और ब्राउन हो जाते हैं। इसकी नीचे की डालियाँ भी सूखने लगती है, तब दोस्तों हम इसको अलग कर सकते हैं। अभी दोस्तों मैंने अभी अप्रैल के अंदर ही इन seeds को कलेक्ट किया है और कलेक्ट करते ही मैंने इसका वीडियो बना लिया। देख सकते हो आप ढेर सारे seeds जो है मेरे पास हो गए हैं और दोस्तों इसकी डाली भी सूखने लगी है। आप देख सकते हो इसके अंदर कुछ एक दो seeds है जो हरे है, बाकी के सारे के सारे ब्राउन हो चुके हैं। तो दोस्तों हमने इनको अलग कर लिया है। seeds को दोस्तों तभी अलग किया जाता है जब ये पूरे ब्राउन हो जाते हैं। अगर आप पहले हरे तोड़ के और फिर दोस्तों उसको अगर आप सुखाते हो तो उसमें seeds ख़राब हो जाते हैं। पूरे पूरे seeds पेड़ पे ही पकने चाहिए, उसके बाद ही हम इसके seeds निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसके seeds किस प्रकार निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इसके seeds दो भागों में होते हैं और दोनों भागों को पहले अलग करते हैं और फिर उसकी एक भाग को दोस्तों खींचते हैं दोनों हाथों से तो अलग हो जाते हैं। एक भाग के अंदर seeds बनेगा और दूसरे भाग के अंदर बहुत ही कम, सौ में से एक में ही seeds बनेगा, बाकी एक ही भाग में हमारे को seeds एक प्राप्त होता है और उसी को दोस्तों हम लोग लगाते हैं। जितने seeds दोस्तों हमारे को लगाने हैं उतने ही हम इसको निकालेंगे, बाकी का ऐसे ही स्टोर करेंगे। अब दोस्तों हमारे को थोड़े से लगाने हैं तो उसी को हम लोग निकाल लिया है और उसी को हम लोग लगाएंगे। अब बात करते हैं मिट्टी की। मिट्टी के अंदर दोस्तों मैंने सत्तर परसेंट कोकोपीट लिया है और तीस परसेंट वर्मी कंपोस्ट लिया है। इसी के मिक्सचर को दोस्तों हम सीडलिंग के लिए यूज़ करेंगे। अब हम दोस्तों अच्छे से इस कोकोपीट के मिक्सचर को मिक्स करेंगे। कोकोपीट जो होती है दोस्तों कभी भी आप यूज़ करो तो एक बार पानी में अच्छे से वॉश कर लेना चाहिए, फिर ही काम में लेना चाहिए। कई बार दोस्तों उसके अंदर जो है तेल की मात्रा आ जाती है, जिसके कारण से हमारे को सीडलिंग का अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता। सीडलिंग के लिए दोस्तों मैं एक प्लास्टिक की ट्रे ले रहा हूँ जिसकी गहराई ढाई इंची के करीब है। दोस्तों इसी के अंदर हम लोग सीडलिंग करेंगे और सत्तर अस्सी seeds इसके अंदर लगाएंगे और उसके अंदर हमारे को हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। सीडलिंग के टाइम की बात करें तो दोस्तों आप पूरे साल भर के अंदर फरवरी, मार्च, April, may, जून तक आराम से इसके seeds लगा सकते हो और इसके अंदर दोस्तों कोई भी टाइमिंग का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप दोस्तों अभी इस टाइम पे बिना कोई बारिश के लगाते हो तो दोस्तों बारह दिन के अंदर इसका जर्मिनेशन हो जाता है seeds का। और अगर आप बारिश के अंदर लगाते हो तो दोस्तों दो तीन दिन का फ़ायदा हो जाता है, सात आठ दिन के अंदर seeds निकल जाते हैं। लेकिन दोस्तों हमारे यहाँ पे नर्सरी है तो नर्सरी के अंदर हमारे को प्लांट्स तैयार करने पड़ते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर अगर तीन चार दिन लेट भी होते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होती। और बारिश के टाइम पे तो दोस्तों ये एक एक फीट के पौधे हो जाएंगे तो और ज़्यादा बढ़ाव लेंगे। अब दोस्तों मैं ट्रे के अंदर इसके अंदर कोकोपीट और जो वर्मी कंपोस्ट का मिक्सचर है वो डाल रहा हूँ। इसके अंदर थोड़ा सा पचहत्तर परसेंट के करीब दोस्तों इसके अंदर हम लोग कोकोपीट का मिक्सचर डालेंगे और उसके बाद seeds लगाएंगे।
सीडलिंग करते टाइम दोस्तों चाहे आपके वहाँ का टेम्परेचर 45 डिग्री हो 40 डिग्री हो, उसके अंदर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे यहाँ दोस्तों चूरू ज़िला है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा गर्मी यहीं पे पड़ती है। फिर भी दोस्तों इसके seeds पूरे निश्चित टाइम पे दोस्तों आराम से जर्मिनेशन हो जाएंगे। इसमें बिल्कुल भी आपको बारिश की ज़रूरत नहीं होती। बस सीडलिंग का इतना ध्यान रखना, आपको इसको गीला ही रखना है। सुबह शाम चाहो तो पानी दे सकते हो, और अगर नहीं सूखे आपकी ट्रे तो दोस्तों उसको पानी देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों मिट्टी की। तो मिट्टी के अंदर दोस्तों अगर आप seeds ग्रो करना चाहते हो तो वो भी आराम से हो सकते हैं। कोई भी मिट्टी के अंदर आपको इसके seeds लगा सकते हो। और इसके अंदर आपको ये बात ध्यान रखना है कि दोस्तों अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो उसकी जगह पे आपको गोबर की खाद या फिर गोट मैन्योर ले सकते हो, लेकिन उसके अंदर आपको 20% रेशियो रखना है। 20% के करीब आपको कोई भी खाद लेनी है और बाकी के 80% कोई भी मिट्टी ले सकते हो। उसके अंदर भी दोस्तों आपको जर्मिनेशन का रिजल्ट 12 दिन के अंदर मिल जाएगा। अब दोस्तों मैंने ट्रे के अंदर सारे seeds लगा दिए हैं, बहुत सारे seeds है दोस्तों, और उसके अंदर हमारे को 95% से ऊपर रिजल्ट मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों ऊपर की मोटाई की। तो दोस्तों जब हम seeds लगाते हैं तो जितना मोटा seeds होगा ऊपर की परत उतनी ही मोटी होगी। ये दोस्तों seeds पतला है लेकिन दोस्तों चौड़ाई काफ़ी है इसकी। तो दोस्तों इसके अंदर हमारे को आधा इंची के करीब कोकोपीट लगानी है। मिट्टी भी अगर आप लगाना चाहते हो तो दोस्तों उसके ऊपर भी आधा इंची कम से कम आपको लगानी ही पड़ेगी, जिसके कारण से दोस्तों आराम से seeds निकलेगा, वरना दोस्तों सीड निकल आएगा और उसके अंदर पत्तियां नहीं निकल पाएगी। तो इस बात का ध्यान रखिए, आधा इंची मोटी आपको उसके ऊपर परत लगानी है। अब बात करते हैं दोस्तों रखने के स्थान की। तो दोस्तों इसको रखने का स्थान बिल्कुल शेडी एरिया होना चाहिए। बिल्कुल आपको छाया में, कंप्लीट छाया के अंदर बिल्कुल भी नहीं रखना है। ग्रीन नेट के नीचे आप रख सकते हो या किसी पेड़ के नीचे रख सकते हो जिसके अंदर छन के दोस्तों सनलाइट आए। और दोस्तों इसको गीला ही रखना है, इस बात का ध्यान रखिए। इसको सूखने तो बिल्कुल नहीं देना है। जैसे ही हल्का सा सूखे पानी डाल दीजिए और नीचे का ड्रेनेज अच्छा रखिए। पॉट का ड्रेनेज दोस्तों जितना अच्छा होगा उतना ही seeds ग्रो अच्छा करेगा। अब मैं दोस्तों इसका रिजल्ट दिखा रहा हूँ जो हमने मिट्टी के अंदर ग्रो किए थे। दोस्तों मिट्टी के अंदर हमने थैली के अंदर ही प्लांट्स को लगा लिए थे, seeds को सीधा मिट्टी के अंदर ही लगाया था इस थैली के अंदर, ताकि हमारे को ट्रांसप्लांट करने की ज़रूरत नहीं पड़े। आप देख सकते हो दोस्तों इसके अंदर फुटाव बहुत अच्छा हुआ है और ये 10 दिन के अंदर ही फुटाव हो गया था। तो दोस्तों इसके अंदर जो seeds नहीं निकले वो भी निकल रहे हैं। ये जो पॉट है दोस्तों उसके अंदर हमने 50% कोकोपीट और 50% रिवर सैंड ली थी, उसके अंदर भी जर्मिनेशन बहुत अच्छा रहा हो रहा है। और जो पॉट के अंदर दोस्तों हमने केवल मिट्टी यूज़ की थी उसके अंदर भी जर्मिनेशन का कोई फ़र्क नहीं है दोस्तों, एक जैसा ही जर्मिनेशन हो रहा है। वो भी 8-10 दिन से शुरू हो जाता है करीब जर्मिनेशन, और 12 दिन के अंदर सारे के सारे seeds निकल आते हैं। मेरा वीडियो बनाने का मकसद दोस्तों एक ही है कि दोस्तों आप आराम से अभी जो seeds निकालोगे वो 5 दिन के अंदर आप लगा लीजिए, तो आपको दोस्तों किसी भी मिट्टी के अंदर अगर आप seeds लगाओगे तो दोस्तों उसको आपको 10-12 दिन के अंदर ही रिजल्ट मिल जाएगा और दोस्तों अच्छे से पौधे तैयार हो जाएंगे। ये दोस्तों एक महीने बाद का रिजल्ट है दोस्तों, एक महीने के अंदर ही पौधे तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हो कितने हरे भरे पौधे हैं। तो दोस्तों ये था आज का मेरा वीडियो। वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.